हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 19 जून से लेकर 25 जून तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं, टारो प्रिडिक्शंस हैं। और बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम अगर हमें पर्सनल सेशन बुक कराना है तो हम कैसे कराएं। तो मेरा एक ही नंबर है nine six two five zero twenty eight ten, जो कि आपको इस वीडियो के एंड में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। और मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि बहुत सारे कॉल्स आते हैं, कॉल्स एट टाइम्स मिस हो जाते हैं, लेकिन जब आप व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं आपको डेफिनेटली जवाब मिलता है। एंड इस वीडियो में Sagittarius, Capricorn, Aquarius, Pisces यानी कि धनु, मकर, कुम्भ, मीन राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। एंड इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए
Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ पेंटिकल्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक या तो एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी या तो एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं, या फिर कैसे एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आए उस पर फोकस कर रहे हैं। लेकिन देखिए जो भी हो, कहीं इस वीक की एनर्जीज बहुत अच्छी रहती हुई दिख रही हैं, स्पेसिफिकली अगेन मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, क्योंकि देखिए ये कार्ड फैमिली की भी बात करता है। तो कुछ के लिए हो सकता है कि you know professional front पे जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, वो भी देखिए एक तरीके से हमारी फैमिली हो जाते हैं, वो प्रोफेशनल फैमिली होते हैं। उनका सपोर्ट आपके लिए रहता हुआ दिख रहा है जो भी आप करना चाह रहे हैं, या फिर आप ज़्यादा उन पे फोकस कर रहे हैं, या फिर कुछ के लिए पर्सनल फैमिली भी हो सकती है, उनका सपोर्ट उनकी तरफ से एक कोऑपरेटिव एनर्जीज रह रही हैं। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि कोई इवेंट है, कोई you know get together है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, कोई अगेन मैं कहूँगी मीटिंग है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, आप उसको अटेंड कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं, तो ओवरऑल प्रोफेशनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके से गेन फ़ायदा हो रहा है, या फिर आपको ऐसे लग सकता है कि जो भी आप इस वीक कर रहे हैं इससे कहीं लॉन्ग टर्म भी एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, फाइनेंशियल सिक्योरिटी रह रही है या फिर आगे जाके रह सकती है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा एक कंफ्यूजन आप पर्सनल फ्रंट में महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है कि कुछ लिमिटेशंस हैं, कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं जो आप करना चाहते हैं, जो आप कहना चाहते हैं, आप खुल के नहीं कह पा रहे हैं, आप खुल के नहीं कर पा रहे हैं और कहीं बंधा बंधा सा महसूस कर सकते हैं। कुछ Sagittarius के लिए ये भी हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर स्पेसिफिकली you know आप बहुत ज़्यादा अगर उस चीज़ को चाह रहे थे या ओवरऑल भी आप ना उम्मीद होते हुए दिख रहे हैं, तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी इश्यूज मसले हमारी लाइफ में हों, जब हम प्रॉब्लम्स पे फोकस करते हैं तो ये प्रॉब्लम्स ही बढ़ती हैं, लेकिन थोड़ा सा भी हम प्रॉब्लम से अपना अटेंशन हटा के जब हम सोल्यूशन पे फोकस करना शुरू करते हैं, जो चीज़ें हमारी लाइफ में अच्छी होती हैं उन पे फोकस करना शुरू करते हैं, तो कहीं you know एक शिफ्ट हमारी एनर्जीज़ में आता है और हम एक्सटर्नली इंटरनली दोनों ही लेवल्स पे चीज़ों को अपनी लाइफ में बेटर कर पाते हैं। तो फिर से देखिए, जो भी चीज़ें आपको लिमिट कर रही हैं, रिस्ट्रिक्ट कर रही हैं, उनको लेकर आप परेशान ना हों। कैसे आप इन लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शन से परे हो सकते हैं, ओवरकम कर सकते हैं, इन पे फोकस करें। कैसे क्लैरिटी ला सकते हैं उस पे फोकस करें। और देखिए, जब इन्हीं छोटी-छोटी चीज़ों का आप ख्याल रखेंगे, यानी कि कैसे आप चीज़ों को बेटर कर सकते हैं, यकीन मानिए आप इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर कर पाएंगे। लेकिन अगर आप प्रॉब्लम्स पे फोकस करते रहेंगे, जो चीज़ें आपको किसी भी तरीके से परेशान कर रही हैं उस पर फोकस करते रहेंगे, तो इस परेशानी को आप ज़्यादा बढ़ाएंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस के लिए आपके लिए सैक्रिफाइस का कार्ड है। हो सकता है Sagittarius छोटे मोटे कॉम्प्रोमाइजेस, छोटे मोटे एडजस्टमेंट्स इस वीक आपको करने पड़ रहे हैं या फिर आप कर रहे हैं। और यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी, देखिए ज़िंदगी ना खुद से ही बहुत ब्यूटीफुल एक कॉम्प्रोमाइज़ है, तो कॉम्प्रोमाइज़ और एडजस्टमेंट के बगैर तो लाइफ है ही नहीं, लेकिन हमें थोड़ा सा इन्हीं चीज़ों में बैलेंस रखना है। अगेन देखिए, कॉम्प्रोमाइज़ करें बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन द प्रोसेस खुद को ना निगलेक्ट करें, खुद को बैक सीट पे ना रखें, खुद के लिए बहुत हार्ड ना हो। और इस वीक अगर आप पाएँ कि भाई आप ना खुद को लेकर बहुत ज़्यादा हार्ड हो रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी खुद के लिए बहुत हार्ड हो रहे हैं और खुद को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, आपका सेल्फ कहीं पीछे रह रहा है, तो फिर इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। नटशेल में एक बैलेंस रखें, कॉम्प्रोमाइज़ करें, लेकिन खुद को भी साथ ही साथ प्रायोरिटाइज करें, खुद को बैक सीट पे ना रखें, खुद को निगलेक्ट ना करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सन का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of yellow, all shades of orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल, और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ वॉन्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन जो भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कर रहे हैं उससे रिलेटेड महसूस कर सकते हैं। लेकिन देखिए कहीं एक इमेच्योर एंथुजियाज्म, इमेच्योर एक्साइटमेंट ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, या मैं कह सकती हूँ कि ओवर ही आप एंथुजियास्टिक या फिर एक्साइटेड किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, और हो सकता है इन द प्रोसेस आप थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं, बिना सोचे समझे कुछ चीज़ें कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि जोश में होश ना खोएं, क्योंकि इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। और होता है ना, जब हम बहुत जोश में होते हैं, हम नई नई चीज़ें शुरू कर लेते हैं, हम बहुत अच्छे से चीज़ों को समझते भी नहीं हैं, हम बोलते हैं ठीक है ठीक है कर लेंगे कर लेंगे, और फिर बाद में हम परेशान होते हैं। तो देखिए सबसे पहली चीज़ इस वीक के लिए आपके लिए यही रहेगी कि आप कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस बिना सोचे समझे ना करें और कोई भी नई चीज़ एक्साइटमेंट में ना शुरू करें। और दूसरी बात, थोड़ा सा मैच्योरिटी से चीज़ों को आप डील करें एंड इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें। एक बैलेंस अगर आप अपनी इमोशंस में रखेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप और बेहतर करेंगे। किसी न्यूज़, फ़ोन कॉल, मैसेज का अगर आप वेट कर रहे हैं इस वीक मिल सकता है, और कहीं ये news, message, phone call, email भी एक एक्साइटमेंट, एक एंथुजियाज्म लाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द लवर्स का कार्ड है, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि रिलेशनशिप्स इस वीक you know आपके लिए इम्पॉर्टेंट रह सकते हैं, या फिर रिलेशनशिप्स पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफरेंट रिलेशनशिप रहेगा। कुछ के लिए देखिए बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला लव रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए पार्टनर के साथ हो सकता है, हस्बैंड वाइफ का हो सकता है, कुछ के लिए ओवरऑल फैमिली हो सकती है, कुछ के लिए पेरेंट्स, कुछ के लिए बच्चे हो सकते हैं। तो फिर से देखिए रिलेशनशिप्स पे आपका फोकस है, और पीछे अगर किसी भी लव्ड वन के साथ कुछ इशू, कुछ मसला रह रहा था, तो इस वीक कहीं आपका उनके साथ रिकन्सिलिएशन होता हुआ दिख रहा है, चीज़ें रिजॉल्व होते हुए दिख रही हैं। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इसमें देखिए दो लोगों ने एक दूसरे का हाथ बहुत टाइटली या फिर बहुत अच्छे से पकड़ा हुआ है, लविंगली पकड़ा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए फिर से मैं कहूँगी कुछ इशू, कुछ मसला किसी खास आपके लव्ड वन के साथ रह रहा था तो वो रिजॉल्व होता हुआ दिख रहा है, या फिर अदरवाइज भी रिलेशनशिप्स you know में चीज़ें अच्छी होती हुई दिख रही हैं। आप लोग ज़्यादा एक दूसरे से मिल रहे हैं, ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग रह रही है।
और कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है। और देखिए जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, मेक श्योर आप उसी चीज़ को चूज़ करें जिसके लिए आप बहुत पैशनेट फील करते हैं, जिसको आप बहुत लव करते हैं। तो देखिए इस वीक आपने दिल से ज़्यादा काम लेना है, बहुत लॉजिकली, बहुत माइंड से चीज़ों को नहीं डील करना है। एंड ओवरऑल या फिर गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए इंट्यूशन का कार्ड है। तो देखिए जो मैंने आपको अभी कहा वही गाइडेंस का कार्ड भी कहता है कि अपनी गट फीलिंग को ज़रूर इस वीक फॉलो करें, अपनी अंतर्मन, अपनी इनर वॉइस को ज़रूर आप फॉलो करें, उसको ना आप निगलेक्ट करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मार्स ग्रह का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of red, rust, maroon आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए Aquarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है eight of cups. And I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है वो घर को छोड़कर बाहर जा रहे हैं। और देखिए कुछ ऐसी ही आपकी भी एनर्जीज रह सकती हैं जहाँ पे जो भी काम आप कर रहे हैं, जिस भी जगह पे आप हैं, या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको छोड़कर आगे बढ़ने की चाह रह सकती है। और इसके लिए सब Aquarius के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन ये कार्ड कहता है कि कहीं जो भी काम आप कर रहे हैं वो आपको वो सेटिस्फेक्शन, जॉय नहीं दे रहा है, एक मिसिंग सी फीलिंग आप महसूस कर रहे हैं। होता है ना कि हमें लगता है पता नहीं वो क्या चीज़ है जो हम करना चाहते हैं और हम डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें एट टाइम्स ट्राई करते हैं, लेकिन वो सेटिस्फेक्शन, वो जॉय नहीं महसूस कर पाते हैं और परेशान होते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके की एनर्जीज अगेन आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड रहती हुई दिख रही हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही एक खूबसूरत एग्जाम्पल मृग का है जो पूरे जंगल में कस्तूरी ढूंढता रहता है विदाउट रियलाइजिंग कि वो कस्तूरी उसी के अंदर है। तो देखिए अगर आप नए तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, कुछ इनो इनोवेशन अपने प्रोफेशनल फ्रंट में लाना चाह रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन बिना किसी रीज़न के अगर आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, इमोशनली लो फील कर रहे हैं, एक मिसिंग फीलिंग है, वो हैप्पीनेस, वो जॉय, वो सेटिस्फेक्शन नहीं महसूस कर रहे हैं और इस वजह से परेशान हो रहे हैं, तो इस चीज़ की रियलाइजेशन रखें कि जिस भी खुशी को आप ढूंढ रहे हैं बाहर, वो एक्चुअली आपके अंदर है। और देखिए अगर कोई रीज़न है तो डेफिनेटली आप उस पर वर्क करके चीज़ों को बेटर कर सकते हैं। तो नटशेल में देखिए मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि आप ग्रोथ पे फोकस ना करें या फिर आप प्रोग्रेस पे फोकस ना करें या फिर आप नए नए तरीके से चीज़ों को ना करें।
लेकिन you know again बिना किसी रीज़न की वजह से सब कुछ अच्छा ठीक ठाक बढ़िया होने के बावजूद भी अगर वो एक सेटिस्फेक्शन जॉय आप नहीं महसूस कर रहे हैं तो ज़रूर इस चीज़ का एहसास रखें कि वो आप ही के अंदर है और थोड़ा सा पॉजिटिव सेल्फ टॉक के साथ, थोड़ा सा रियलाइजेशन अवेयरनेस के साथ आप इस चीज़ को बेटर कर सकते हैं और इस वीक की एनर्जीज़ को भी बहुत बेटर कर सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही आप थोड़े से ज़्यादा इमोशनल, थोड़े से ज़्यादा सेंटिमेंटल, थोड़े से ज़्यादा you know loving caring होते हुए दिख रहे हैं। और देखिए, हर चीज़ मैंने हमेशा कहा है बैलेंस में ही ठीक होती है। जब भी भी हम ज़्यादा इमोशनल लविंग केयरिंग होते हैं तब हमारी एक्सपेक्टेशन सामने वाले से बढ़ती हैं और जब उस तरीके का रिस्पांस हमें सामने से नहीं मिलता हम हर्ट होते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि एक बैलेंस तरीके से इन्हीं इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स को रखें। और दूसरी बात, हो सकता है कि आप एक इमेजिनरी वर्ल्ड में ज़्यादा रह रहे हैं, आप एक ख्वाबी दुनिया में ज़्यादा रह रहे हैं। होता है ना, हम खुद से ही सोच लेते हैं हम तो सामने वाले को बहुत लव करते हैं और सामने वाला भी हमसे उतना ही प्यार करता है और हम इसी के बेसिस पे बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस बिल्ड कर लेते हैं, बहुत कुछ सोच लेते हैं, बहुत एक खूबसूरत सा हसीन ख्वाब देख लेते हैं और इस चीज़ का हमें एहसास ही नहीं होता कि सामने वाला हो सकता है कुछ और सोच रहा हो, सामने वाले की कुछ और you know intentions, motives हों। तो यहाँ पे देखिए सिर्फ और सिर्फ मैं आपको एक एग्जांपल दे रही हूँ कि किस तरीके से एक इमेजिनरी वर्ल्ड में रहकर, एक ख्वाबी दुनिया में रहकर आप थोड़ा सा खुद को परेशान कर सकते हैं। तो रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस लोगों से रखें, रियलिस्टिक उम्मीदें लोगों से रखें। अगर ऐसा करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को और बेहतर करेंगे। अदरवाइज़ देखिए इस वीक तो ठीक ठाक चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन आगे चल के ये चीज़ आपको परेशान कर सकती है अगर आप अगेन एक रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन सामने वाले से नहीं रखेंगे। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है जो भी आप चाहते हैं उसी से रिलेटेड आप विजन क्रिएट कर रहे हैं, आप ख्वाब देख रहे हैं, लेकिन कहीं रियलिस्टिक प्रैक्टिकल मेजर्स उसको मैनिफेस्ट करने के लिए मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए नटशेल में इमोशंस और प्रैक्टिकलिटी का अगर आप एक बैलेंस रख लेंगे, हार्ट और माइंड का एक बैलेंस रख लेंगे तो इस वीक की एनर्जीज को बेहतर करेंगे, या फिर इस वीक जो आप कर रहे हैं उसकी वजह से आप फ्यूचर में होने वाली चीज़ों को बेहतर करेंगे। नहीं तो इस वीक हो सकता है आप परेशान ना हो, लेकिन नेक्स्ट वीक या फिर आगे चल के आप इसी एनर्जी की वजह से थोड़ा सा परेशान रह सकते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। और दोनों ही फ्रंट्स में कप्स के कार्ड्स हैं तो कहीं इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। मैं फिर से कहूँगी एक बैलेंस इन्हीं एनर्जीज़ में ज़रूर रखें। एंड गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए विजडम का कार्ड है और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि जो भी करें बहुत समझदारी से करें, सोच समझ के करें, कहीं बहुत you know नॉलेज गेन कर लें, अगर आपको नहीं किसी चीज़ के बारे में पता है, इंफॉर्मेशन गेन कर लें। तो नटशेल में फिर से कहूँगी कि विजडम, समझदारी के साथ ही चीज़ों को डील करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मून ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए Pisces आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है जस्टिस। और देखिए ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो जस्टिस का कार्ड कहता है कि इस वीक आपको ऐसा लग सकता है कि जो भी हो रहा है वो फेयर हो रहा है, कहीं आपके साथ जस्टिस हो रहा है। और देखिए जस्टिस या फिर फेयर एनर्जीज का मतलब ये नहीं है कि सब कुछ बहुत बढ़िया बढ़िया हो रहा है। It only means कि पीछे अगर आपने किसी भी चीज़ के लिए बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी तो आपको एक पॉजिटिव आउटकम, पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। और अगर आपने पीछे एफर्ट, मेहनत नहीं करी तो आपको वो एक रिजल्ट, वो एक आउटकम नहीं मिलेगा। तो देखिए हर सिनेरियो में एक फेयर एनर्जीज ही इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। कभी-कभी होता है ना हम उतना एफर्ट नहीं करते हैं लेकिन हमें रिजल्ट मिल जाता है, और कभी-कभी होता है हम बहुत एफर्ट करते हैं हमें रिजल्ट नहीं मिलता है, और कहीं ये अनफेयर है एक तरीके से आप देखें तो। देखिए इस वीक कहीं ऐसा नहीं होता हुआ दिख रहा है। जितना आप गुड़ डालेंगे ना उतना मीठा होगा, यानी कि जितना आप एफर्ट करेंगे उसी हिसाब से आपको रिजल्ट मिलेगा। कहीं एक फेयर एनर्जीज या फिर कहीं एक जस्टिस होता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जस्टिस का कार्ड है तो कुछ के लिए हो सकता है कि कोर्ट, कचहरी, किसी जज वकील को आप मिल रहे हैं। और देखिए ज़रूरी नहीं है कि कोई मसला, कोई इशू, कोई प्रॉब्लम है इसी वजह से आप you know court visit कर रहे हैं, जज वकील को मिल रहे हैं। कभी-कभी नॉर्मल एक पेपर वर्क की वजह से, कभी लाइसेंस होता है या फिर कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करना होता है, तो इस तरीके का कोई भी पेपर वर्क भी हो सकता है जिसकी वजह से कुछ लोग जज, वकील, कोर्ट को विजिट कर रहे हैं। एंड देखिए ये बहुत ही कम लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। ओवरऑल के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है तो हर you know pros and cons को आप वे करते हुए ही, उनके बारे में सोचते हुए ही डिसीजन चॉइस ले रहे हैं। तो ठीक ठाक एनर्जीज प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं बहुत ही लविंग, केयरिंग एनर्जीज की बात करता है, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग की बात करता है, कहीं एक सेटिस्फेक्शन की भी बात करता है और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकता है।
और सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है रिलेशनशिप से रिलेटेड एक सेटिस्फेक्शन आप महसूस कर रहे हैं, या फिर अपने किसी खास लव्ड वन, अपने किसी खास क्लोज वन के लिए बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज आपके मन में हैं, या देखिए अदरवाइज भी हो सकता है कि किसी खास इंसान या फिर किसी खास लव्ड वन, क्लोज वन के मन में आपके लिए बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज हैं, या फिर उनकी तरफ से बहुत एक लव केयर इस वीक आपको मिल रहा है। एंड देखिए रिलेशनशिप्स पे आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट देखिए कोई खास इंसान ही हो सकता है जिनके साथ आपकी बड़ी लविंग केयरिंग बातचीत हो रही है, इंटरेक्शंस हो रही हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि पर्सनल फ्रंट में रिलेशनशिप्स या कोई ख़ास इंसान आपके लिए अहमियत रख रहा है और आप उन पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। ओवरऑल के लिए एक loving, caring, supportive, cooperative energies आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ट्रायम्फ का कार्ड है और ये कार्ड देखिए विक्ट्री की बात करता है, सक्सेस की बात करता है। तो कहीं ओवरऑल ही आपको सक्सेस, विक्ट्री इस वीक मिलती हुई दिख रही है। और अदरवाइज देखें तो देखिए थोड़ा सा एक एरोगेंट एनर्जीज आप महसूस करें तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि ये कार्ड कहीं सक्सेस की बात करता है और सक्सेस के साथ मोस्ट ऑफ द टाइम्स एक घमंड आ जाता है या फिर एरोगेंस आ जाती है। तो अगर ऐसा आप पाएँ उस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, और अगर ऐसा नहीं पाएँ तो ठीक है, फिर एक विक्ट्री, एक सक्सेस तो इस वीक रहती हुई दिखी रही है ओवरऑल के लिए। कुछ के लिए बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें हो सकती हैं, कुछ के लिए कोई बड़ी चीज़ रह सकती है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Pisces साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे आप ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।